इस बार की जो शिक्षा प्रणाली है वो सबसे अच्छी है। क्यों? क्योंकि इस बार मातृभाषा में हम दसवीं से बारहवीं तक पढ़ सकते हैं। ये सबसे अच्छा जो प्रावधान दिया है इस शिक्षा प्रणाली में इस वर्ष, ये सबसे अच्छी बात है। लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं कि अंग्रेज़ी भाषा में जो उन्हें दिक्कत जाती है बोलने के लिए, वो तकलीफ़ को दूर करने के लिए आज मैं अपना ट्रायंगल थ्योरी लेके आया हूँ। जी हाँ, ट्रायंगल थ्योरी यानी तीन ऐसी बातें जो आपके लिए लाभदायक होगी। तो मेरी triangle theory for spoken English या अंग्रेज़ी बोलने के लिए, अंग्रेज़ी भाषा को जानने के लिए वो बड़ी सिंपल है। वो है पहला गेमीफाई, दूसरा है सिंप्लीफाई और तीसरा है एडुफाई। गेमीफाई, सिंप्लीफाई और एडुफाई का मतलब ये होता है, गेमीफाई यानी कैसे खेल कूद से हम ये भाषा सीख सकते हैं। दूसरा सिंप्लीफाई, अगर हम इसे और सरल और सहज बना लें तो शायद इसे सीखना और भी आसान हो जाए। तीसरा एडुफाई, हमको Education भी लेना है, यानी इसको उसका की ज्ञान प्राप्ति भी उतनी ही अच्छे से करना है। कैसे कर सकते हैं हम? यदि हम खेल कूद में करें, सरलता से, सहजता से करें, तो डेफिनेटली कुछ भी चीज़ हम सीखेंगे तो वो लॉन्ग टर्म के लिए रहेंगी, यानी लंबे समय तक हमारे साथ रहेगी। ऐसी सीख मैं आपको आज बताने वाला हूँ मेरी triangle theory of spoken English में, यानी अंग्रेज़ी भाषा को अच्छे से समझने के लिए आप तीन चीज़ का उपयोग कर सकते हैं। पहला, आप जो बिगिनर है, जो अपने शुरुआत कर रहे हैं अंग्रेज़ी बोलने के लिए, उनके लिए एक बहुत अच्छा app है मेरे पास जो मैंने पाया है कि बिगिनर्स के लिए बड़ा लाभदायक है, और उस app का नाम है DuoLingo. DuoLingo एक ऐसा app है जो आपको मदद करेगा, आपके हिंदी और अंग्रेज़ी दोनों भाषा में ये रूपांतर होता है। तो डुओ का मतलब है दो, लिंगो यानी लैंग्वेज, भाषा, यानी दो भाषा में इसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं और अच्छे से सीख सकते हैं। तो आपकी वर्नाकुलर जो भी लैंग्वेज होंगी वो आप इसमें इस्तेमाल करके आप अंग्रेज़ी को अच्छे से ट्रांसलेट करके उसे समझकर अपनी समझ है अंग्रेज़ी के प्रति वो बेहतर कर सकते हैं। ये बिगिनर्स के लिए DuoLingo. दूसरा जो मॉडरेट इंटरमीडिएट लेवल पे ऑपरेट करते हैं, इंटरमीडिएट या मॉडरेट लेवल का अंग्रेज़ी जानते हैं, उनके लिए और भी अच्छा बनाने के लिए और पुख्ता बनाने के लिए हिनखोज, जी हाँ, H I N K H O J, ये हिनखोज जो है ये एक ऐसा app है जो मेड इन इंडिया है। पहली बात, साढ़े चार सौ से ज़्यादा लेसन्स है इसमें, और ये मीडियम लेवल पर ऑपरेट करता है जिनको अंग्रेज़ी थोड़ी बहुत आती है और उनको बहुत सारे शब्द आते हैं लेकिन उनको वाक्य में प्रयोग करते नहीं आता है, तो वाक्यों में कैसे प्रयोग करें और उसे आप सेंटेंस से पैराग्राफ में कैसे कन्वर्ट करें, इसकी मदद आपको देगा हिनखोज। ये बहुत अच्छा app है इंटरमीडिएट के लिए। तीसरा, एडवांस लेवल के लिए मेरे पास HelloEnglish है। जी हाँ, HelloEnglish आपके, आप बहुत सारे लोग इंटरमीडिएट तक पहुंचते हैं लेकिन उसके बाद में वो लोग इफेक्टिव कम्युनिकेशन की तरफ नहीं बढ़ पाते हैं। तो वो लोग जो इफेक्टिव कम्युनिकेशन की तरफ बढ़ना चाहते हैं उनके लिए एडवांस लेवल का ये HelloEnglish है। आ, वैसे मैं आपको बता दूँ कि कोई भी भाषा जानने के लिए या उसको मास्टर करने के लिए या उसकी निपुणता लाने के लिए आपको चार चीज़ ज़रूर करना पड़ता है, चार कौशल सीखने पड़ते हैं, रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग और स्पीकिंग। रीडिंग से आपकी राइटिंग बेहतर होती है। आप कहेंगे कैसे? अगर आप रीड करेंगे तो आप कॉम्प्रीहेंड करेंगे, यानी उसको समझेंगे, समझेंगे तो आप अपने शब्दों में डालकर उसे लिख सकते हैं। इसीलिए रीडिंग से राइटिंग बहुत मदद करता है। वैसे ही लिसनिंग से स्पीकिंग मदद करता है कि दुनिया का आठवां अजूबा प्रैक्टिस। आप बगैर प्रैक्टिस किए किसी के साथ भी भाषा पे निपुणता नहीं ला सकते। और जाते जाते एक और महत्वपूर्ण बात ये कि जब भी आप प्रैक्टिस करना चाहें और आपको लोगों की कमतरता पड़े, घर पे लोग नहीं हैं जो आपसे प्रैक्टिस करवा रहे हैं या आप कर पा रहे हैं, तो प्लीज़ अजनबियों की मदद लें। जितने भी अजनबियों से मिलते हैं, चाहे वो बस स्टैंड में हो या फिर आप सफ़र कर रहे हो या किराने की दुकान में हो या कुछ भी कहीं भी मिलते हो, उनसे ज़रूर बात कीजिए और कोशिश कीजिए कि अंग्रेज़ी में जो सीखे आपने शब्द और वाक्य, उनका प्रयोग उनके साथ करें। मेरा मानना है, दावा है कि आप अपने आप से खुद कोशिश करके अंग्रेज़ी भाषा को बहुत आसानी से सीख सकते हैं। कहीं मैं काम आ सकूँ तो मुझे बताइएगा। धन्यवाद।